आप यदि किसी को ख्षमा नहीं कर पा रहे हैं, तो समझ लेना, आप अभी भगवान के मार्ग पर सच्छे मन से नहीं चल रहे हो, और जिस दिन हम भगवान के मार्ग पर चलना प्रारंब कर देते हैं, उस दिन हमारे अंदर से ख्षमा गुण प्रारंब होता है, हम ख्षमा क करना भी है भगवान विष्णु को भ्रगुजी ने लात्मारी थी निरणाई हुआ कि तीनों देवों में स्रिष्ठ कौन है यदे पी तीनों देव बराबर है लेकिन तब भी एक कौतुहल के लिए रिश्यों ने ये एक प्रश्न किया कि तीनों देव में कौन बड़ा है इस ब्रह्मा जी के दरवार में गए ब्रह्मा पिता है ब्रगुजी के प्रणाम नहीं किया ब्रह्मा ने क्रोध भरी आँखों से देखा कि तो मेरा बेटा हो करके मुझे प्रणाम नहीं करता है ब्रगुजी ने सूचा कि पिता जी भी कुछ ठीक नहीं है इन्हें भी सम्मान ज्यादा चाहिए बोले बाबा के पास गे तो बोले बाबा ने हाथ कड़े कर दिये आओ भाईया बहुत दिनों बाद आई हो तुम आओ मेरे कले लोगो तो ब्रगु ने उनको चड़ाने के लिए नहीं नहीं दूर से ही रो तुम भूद प्रेतों का संग करने वाले हो चिता भगवान विष्णों सोय वे थे और सोय वे भगवान विष्णों के वक्षा स्थल पर सीधे जाकर के लात मारी और जोहीं लात मारी आप समझ सकते को क्या हो सकता है आप जगेवे आदमे को मार दो जगेवे आदमे को उतना गुस्सा नहीं आएगा स्वेवे आदमे को ज़्यादा गुस्सा आता है स्वेवे में कोई आपका कुछ और आपके नीन खराब हो जाए तो बहुत गुस्सा आता है क्रोध आता है यह बगवान सोईवए थे और सवध़ए भगवान के वक्षस्तल पर चाती में ब्रगुजे ने जाकरके लात मारे लेकिन बगवान कियाrat भगवान ने उल्टा भृगुजे को लात नहीं मारें बलके भृगुजे के चरण पकड़ लिए भगवन मेरा ये वक्षस्थल राक्षस से लड़ते लड़ते बज्जर के समान कठोर हो चुका है कहीं इस पर लात मारने में कहीं आपके पाउं को चोड़ तो नहीं लगे आप ये देखिए बड़ा वो नहीं है जो दंड देता है बड़ा वो है जो ख्षमा करता है ख्षमा वड़न को चाहिए छोटन को उतपाद कहा घटियों है विश्टन को जो भिगुने मारी लान मान अबड़यों है विश्टन को जो भिगुने मारी लान बड़ा किसी को उसके की सजा देने का मज़ा दो-चार दिन का है लेकिन किसी ने आपका अपराद किया और आप उसको ख्षमा कर देते हो यह आनंद जीवन भरका है तो क्या करना चाहिए ख्षमा करने मनुष्य की मनुष्यता ख्षमा करने में हैं दंड देने में नहीं तालाब बहुत बड़ा होता है और उसकी तुलना में कुवा बहुत छोटा होता है लेकिन जब पानी पीने की बात आती है तो लोग तालाब का पानी पीना पसंद नहीं करते हैं कुवा का पानी पीना पसंद करते हैं क्यों क्योंकि क्यों में गहराई है और सुद्धता है तालाब बहुत बड़ा है लेकिन उसमें गहराई नहीं है सुद्धता नहीं है इसलिए लोग कुएं तालाप का पाने नहीं पीते हैं किसका पाने पीते हैं कुएं का कुएं का पाने क्यों पीते हैं क्योंकि उसमें गहराई है और सुद्धता है मतलब क्या है आप बड़े कब हैं बहुत बड़ा होने से आप बड़े नहीं है आपके जिवन में गहराई हो और आपके जिवन में पवित्रता हो ये दो गुण है आप तो आप बड़े हैं अन्यता आप बड़े हो करके भी बड़े नहीं क्षमा सरीर के सुन्दरता रूप से है रूप के सुन्दरता गुणों से है और गुणों की सुन्दर्ता ख्षमा से है आपका सरीर कैसा भी हो यदि रूप नहीं है तो सरीर बेकार है रूप की सुबा किस से है सुन्दर्ता से है और सुन्दर्ता की सुबा किस से है गुणों से है कोई बहुत सुन्दर व्यक्टी हो या इस्त्री हो लेकिन उसमें कोई गुण नहों तो वो अच्छी मानी जाएगी अच्छा माना जाएगा नहीं माना जाएगा अच्छा विक्ति किस्से माना जाता है गुणों से और उन गुणों की भी सुभा किस्से है जब आप ख्रमा करना जानते हैं आप किसी को ख्रमा कर ना जानते हैं आप किसी को छूड़ ना जानते हैं तो आप बड़े हैं तो आप की सुभा है